आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सवाल यह है बेटा कि वस्तु की किस स्थिति के लिए अवतल दर्पण आवर्धित आभासी प्रतिबिंब बनाता है? तो बेटा अवतल दर्पण केवल और केवल एक ही केस में कैसा बनाता है बेटा? आभासी प्रतिबिंब बनाता है, वो भी आवर्धित। वो कौन सा हो जाता है बेटा? देखिए मैं यहां पर लिख देता हूं, जब वस्तु, जब वस्तु है ना फोकस व ध्रुव के बीच, ध्रुव के बीच रखी हो, ठीक है, रखी हो, यही इसका उत्तर है। तब ध्यान से देखिएगा, मैं यहां पर आपको चित्र भी बना देता हूं, आरेख बना करके बता देते हैं। चलिए तो ध्यान से देखिएगा, आरेख के अनुसार ये हमने बना लिया अवतल दर्पण, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये बड़ा सारा बना लिया हमने, और यहां पर ये हो गई बेटा इसके लिए मुख्य अक्ष हो गई, ठीक। ये वाला हमारा दस पॉइंट जो होता है ये होता है पी, ये जिस गोले का केंद्र होता है ये इस गोले का केंद्र हो गया सी, और एफ जो होता है फोकस वो जस्ट मिड पॉइंट होता है, ठीक है। अब वस्तु को हमने कहां पर रखा? वस्तु को हमने रखा है यहां पर एफ और पी के बीच में, ठीक है, ये एफ और पी के बीच में ऐसे करके हमने रख दिया है। यह हमारे पास है वस्तु ओ, ठीक है। अब हमने एक किरण यहां से निकाली, कैसे? मुख्य अक्ष के समानांतर, तो ये मुख्य अक्ष के समानांतर, जो मुख्य अक्ष के समानांतर होगी वो कहां से निकलेगी? फोकस से निकलेगी, तो फोकस से निकाल दीजिए, ठीक है, ये निकाल दी हमने फोकस से यहां से। और जो दूसरी किरण है बेटा ये हम लोग कहां से निकाल देते हैं? ये वाली निकाल देते हैं पी से, है ना। अब यहां पर जो मुख्य अक्ष होती है ये इसके लिए आई, मतलब कि किसका काम करती है? अभिलंब का काम करती है। तो जैसे ही ये वाली आई, तो ये जितने कोण से ये ऐसे करके आती है, तो अपवर्त परावर्तन का नियम हम लोग जानते हैं आई और आर बराबर होता है, तो ये इसके बराबर हमने कर दिया, तो ये वाला हमारे पास में हो गया आर। देखा गया तो ये दोनों की दोनों इधर क्या हो रही थी बेटा? अपसारित हो रही थी, है ना, यानी कि ये वास्तविक रूप से तो कभी नहीं मिलने वाली। तो हम लोगों ने इनको पीछे की तरफ में बढ़ाया, इसको भी पीछे बढ़ाया और इसको भी पीछे बढ़ाया। देखिए कहां जाकर के हमें ऐसा लगेगा कि ये यहां से आ रही हैं, यानी कि जो प्रतिबिंब होगा वो यहां पर बनेगा कुछ इस तरीके से। ये क्या है बेटा? हमारा प्रतिबिंब, ठीक है। तो हमसे यही चीज पूछी गई थी कि दर्पण का आवर्धित आभासी प्रतिबिंब, तो ये आभासी है क्योंकि आभासी रूप से हमने मिलाया है, ठीक है, और आवर्धित है, ठीक है। तो ये कब? जब फोकस और ध्रुव के बीच में रखी हुई रहे। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।